दोस्तों, क्या आप अपने फेसबुक अकाउंट को और ज़्यादा रोमांटिक, और ज़्यादा डैशिंग, और ज़्यादा इंटरेस्टिंग, और ज़्यादा स्वीट बनाना चाहते हो? इसके लिए आज मैं आप लोगों को एक अच्छी सी टिप्स बताने वाला हूँ। वैसे तो ये टिप्स बहुत सारे लोगों को अभी पता चल चुका होगा, लेकिन अभी भी बहुत सारे लोगों को पता नहीं है। उन लोगों के लिए मैं ये टिप्स देना चाहती हूँ। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राज, आप देख रहे हो मेरे YouTube channel RM opinion. ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है और बहुत ही स्वीट होने वाला है, इसलिए फटाफट वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। चैनल में अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए, क्योंकि ऐसे ही नॉलेजेबल स्वीट टिप्स यहाँ पर मैं हर वक्त शेयर करता रहता हूँ। टिप्स ये है कि आप अपने जो फेसबुक का प्रोफाइल है उसके ऊपर एक अच्छा सा गाना ऐड हो जाए, मतलब अच्छा सा एक रोमांटिक या फिर पॉपुलर म्यूजिक ऐड हो जाए जो आपके प्रोफाइल के ऊपर शो हो, और उस म्यूजिक पर जो कोई भी क्लिक करेगा आपका प्रोफाइल पर जाके, सो वो म्यूजिक उसके सामने ओपन हो जाएगा, वो म्यूजिक स्टार्ट हो जाएगा, प्ले हो जाएगा। जी हाँ, ये आप कर सकते हो। इसी के ऊपर आज मैं ये फेसबुक टिप्स एक अच्छा सा आपको देने वाला हूँ। तो चलिए मेरे मोबाइल स्क्रीन पर। दोस्तों, फेसबुक की प्रोफाइल की एकदम ऊपर म्यूजिक या फिर पॉपुलर सॉन्ग को ऐड करने के लिए सबसे पहले आप फेसबुक ऐप्स को ओपन कर लीजिए। यहाँ पर आप अपना फेसबुक का जो प्रोफाइल है उसे ओपन कर लीजिए। नीचे आ जाइए, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपको एक फ़ोटोज़, उसके बाद एक म्यूजिक का ऑप्शन आपको मिल जाएगा। आप यहाँ पर क्लिक कीजिए। देखिए यहाँ पर ऑलरेडी एक म्यूजिक ऐड है, अगर आप चाहे तो यहाँ से और भी ऐड कर सकते हो। प्लस बटन पर क्लिक कीजिए। यहाँ पर देखिए बहुत सारा ऑप्शन खुल के आपके सामने आ जाएगा। ये देखिए browser, love song, Punjabi, Bollywood, बहुत सारे ऑप्शन, इंडियन पॉप, तेलुगु, तमिल, ऐसे ऑप्शन आपको यहाँ पर मिल जाएगा। इसके अलावा आप यहाँ पर सर्च भी कर सकते हो आपके पसंद का गाना। यहाँ पर देखिए बहुत सारे पॉपुलर गाना यहाँ पर खुल के आ चुका है। चलिए मैं एक चूज कर लेता हूँ यहाँ से। चलिए यही अरिजीत सिंह का जो गाना है इसे पहले आप डाउनलोड कर लीजिए यहाँ से। ये देखिए ये डाउनलोड हो जाएगा, थोड़ी देर वेट कर लेते हैं। यहाँ से आपको गाना सुनने को भी मिल जाएगा। चलिए इसके बाद यहाँ पर क्लिक कर दीजिए। ये देखिए जब ये ब्लू टिक हो जाए मतलब आपका सॉन्ग वहाँ पर चॉइस हो गया है। चलिए बैक जाइए, बैक जाइए। ये देखिए दोनों गाना आ गया, पहले एक था और एक आ गया। यहाँ पर जो थ्री डॉट्स दिख रहे हैं आप यहाँ पर क्लिक कीजिए और जिस गाने को आप पसंद करते हो उसे आप पिन टू प्रोफाइल ये क्लिक कर दीजिए। ये गाना आपके जो प्रोफाइल है उसके एकदम ऊपर शो हो जाएगा। देखिए बैक चाहिए, ये देखिए आपका प्रोफाइल आ गया, ये गाना आ गया। जो भी लोग आपके प्रोफाइल पर जाके यहाँ पर क्लिक करेगा तो ये गाना यहाँ पर स्टार्ट हो जाएगा। देखिए स्टार्ट हो चुका है गाना। ओके दोस्तों, सो है ना एक अच्छा सा फीचर। दोस्तों उम्मीद करते हैं वीडियो आपको समझ में आ चुका होगा। ये टिप्स अपना के आप अपने जो Facebook profile है उसको और ज़्यादा डैशिंग, और ज़्यादा खूबसूरत, और ज़्यादा रोमांटिक और, और ज़्यादा स्वीट बना सकते हो। ये छोटा सा वीडियो आज मेरे था आपके लिए। वीडियो अगर पसंद आई, फिर से बता रहा हूँ, तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। चैनल में अगर नया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए। नमस्ते।